ये भी जानते हो हम स्टुडेंट हैं, तो स्टुडेंट को अपनी पड़ाई का अपने एम आपजाट का नसा बुद्धी में रहना चाहिए, फिर करेक्टर्स का भी खयाल रहना चाहिए, बिवेक भी कहता है, जबके गौडली पड़ाई है, तो गौडली पड़ाई में एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए, और फिर मुख्य बात है, टीचर के आने के बाद लेट नहीं पहुँचना चाहिए, टीचर के क्लास में आने के बाद, बाद में क्लास में आना ये भी टीचर की इंसल्ट हो जाती है, कि स्कूल में भी जो पिछाड़ी में आते हैं, उनको टीचर बाहर में खड़ा कर देते हैं, अभी तुम थोड़ी देर इंतजार करो, बाबा अपना छोटे पन का मिसाल बताते हैं, कि हमारा टीचर तो बहुत सक्त था, अंदर क्लास में आने भी नहीं देता था, कि यहां तो बहुत हैं जो देरी से आते हैं, समझना चाहिए बेहद का बाप पढ़ाते हैं, फिर भी हम देर से आते हैं, इतना डर रहता ही नहीं है, क्योंकि यहां बाप कोई सजा नहीं देते हैं, कहते हैं, आप यहीं जो करें सो देवता, कहने से करें वो मनुष्य, और कहने से भी जो न करें सो गधा, तुम तो अब देवता बनने वाले हो, तो आप यहीं पिछारी में बाहर बैठ सुनना चाहिए, बताना चाहिए, हमने आप यहीं अपन को सजा दी, यह भी जानते हो, कि यहां तो नंबर बार बिठाए नहीं सकते हैं, कितने ढेर के ढेर बच्चे आते हैं, तो जो देवता होगा, वह आप यही इन बातों का ख्याल करेगा. झाल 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 झाल